इंडिकेटर जैसे मैंने बोला दो तरह के होते हैं, एक होता है लीडिंग, एक होता है लैगिंग। ठीक है, अब लीडिंग और लैगिंग क्या होता है? लीडिंग वो होता है कि जैसे ही कुछ मूवमेंट मार्केट में आ रही है वो आपको तुरंत बता दे रहा है, मार्केट में कुछ तगड़ी मूवमेंट आने से पहले ही बता दे रहा है वो कि यहाँ पे बाय कर सकते हो आप और सेल कर सकते हो आप, जो लीडिंग इंडिकेटर होते हैं। बट लैगिंग क्या होते हैं? लैगिंग क्या है, कुछ चीज़ें हो चुकी हैं मार्केट में ऑलरेडी, कुछ चीज़ें हो चुकी हैं, अब वो आपको बता रहा है कि अब लग रहा है उसको कि यहाँ पे तो डाउन ट्रेंड आ चुका है। तो ये एडवांस में बताया था आपको, लेकिन ये इसके, इसको गलत होने के चांसेस बहुत होते हैं लीडिंग indicators के, लीडिंग और लैगिंग। तो ये एडवांस में बताया था आपको और ये थोड़ा चीज़ों के होने के बाद बताता है। बट यहाँ पे चीज़ें फिर भी सर्टेन होती हैं कि आपको ब्रेकआउट और कंफर्मेशन मिल चुका है, उसके बाद आप वो चीज़ कर रहे हो तो आपकी विनिंग रेट या आपका probability of, uh, taking right decision is more in this case. तो एक बार समझ लेते हैं इसको। A leading indicator leads the price, meaning it usually signals the occurrence of a reversal or a new trend in advance. While this sounds interesting, you should note not all leading indicators are accurate. जो मैंने बताया आपको, एक्यूरेट नहीं होते हैं सारे। Leading indicators are notorious for giving false signals. ये सबको प्रॉब्लम आती है कि आपने इंडिकेटर पे ब्लाइंडली बिलीव कर लिया, उसने बोला बाय करो, आपने बाय कर लिया और वो एक दिन के बाद ही ट्रेंड रिवर्सल हो गया, आपने बाय किया है और मार्केट नीचे जा रही है, तो आपको लॉस हो सकता है। इसलिए ब्लाइंडली किसी भी इंडिकेटर पे भरोसा नहीं करना है अपने को। There should be, therefore the trader should be highly alert while using leading indicators. तो हम लोग को बहुत अलर्ट रहना है जब हम लीडिंग इंडिकेटर यूज़ कर रहे हैं। तो in fact the efficiency of a using leading indicators increases with the trading experience. तो इंडिकेटर को इस्तेमाल करना जैसे जैसे आप करते जाओगे ट्रेडिंग या Investing, आप वैसे वैसे उसमें और स्ट्रांग होते चले जाओगे। ठीक है, अब majority of leading indicators are called oscillators. अब जो लीडिंग indicators हैं उनको हम लोग ऑक्सीलेटर्स भी बोलते हैं, as they oscillate within a bound range. Typically oscillators oscillates between two extremes, दो एक्सट्रीम्स के बीच में, ये और ये के बीच में, ये सपोज करिए 100 है और ये 0 है, इसी के बीच में ये ऑक्सीलेट करते हैं। Based on the oscillators reading, for example 55, 70, the trading interpretation varies. अगर ये मान लीजिए इस यहाँ पहुँच रहा है धीरे धीरे, तो जैसे हमने बोला ओवरबॉट, ओवरबॉट जोन में है, और यहाँ नीचे की तरफ आ रहा है जब, तो ओवरसोल्ड जोन में है।
अभी हम लोग वो RSI के केस में देखेंगे। On the other hand lagging indicators lags the price, ये लैग करता है मतलब बाद में बताता है। Meaning it usually signals the occurrence of a reversal और a new trend after it has occurred. तो जब ट्रेंड ऑलरेडी हो जाता है, जैसे हमने देखा मूविंग एवरेज के केस में, यहाँ पे ऑलरेडी क्रॉस हो गया, फिर यहाँ कंफर्मेशन मिला, तो ऑलरेडी ये मूविंग एवरेज को क्रॉस कर चुका है। तो ये होता है मूविंग एवरेज, इसलिए लैगिंग इंडिकेटर है कि ऑलरेडी यहाँ पे अकरेंस हो चुका है। बट इस केस में जैसे ही वैल्यू पहुँच रही, मान लीजिए 80 पे, 80 पे पहुँचा है अभी, और इसने यही बता दिया कि 80 पहुँच चुका है, इसका मतलब ओवर, ओवर बॉट हो चुकी है मार्केट। बट क्या मार्केट वहाँ से नीचे आया थी इमीडिएटली? नहीं, हो सकता है और ऊपर जाए, 100 तक टच कर जाए वो। 80 से लेके 100 की जर्नी जो रहेगी RSI की, उसमें भी वो ओवर बॉट ही हो सकती है, तो इसीलिए वो फॉल्स हो सकता है। ऐसा नहीं कि वो 80 पे आया और मार्केट तुरंत ये 80 टच किया और मार्केट यहाँ पे गिरनी शुरू हो गई तुरंत, और भी ऊपर ऐसे रह सकता है, ऐसे रह सकता है, 80 के ऊपर ही एक महीने रह सकता है, 6 महीने भी रह सकता है। ऐसा अभी पीछे हुआ भी है, कोरोना का जो हमारा था उसमें ऐसा हुआ है, ठीक है। You may think what would be the use of getting the signals after the event has occurred. फिर हमें सोचने में मजबूर कर रहा है लैगिंग इंडिकेटर कि जब इवेंट हो ही गया है तो फिर हमारा क्या यूज़ है इसको यूज़ करने का। But well it's better late than never. At least हमें पता चल गया कि अब हमें एंट्री एग्जिट करनी है। मूविंग एवरेज ने हमें ये बता दिया कि मार्केट अब ट्रेंडिंग हो चुकी है। ट्रेंडिंग होने का मतलब कि मार्केट अब ऊपर की तरफ जाएगी। अगर आपने कुछ शॉर्ट करके बैठे हो तो अब टाइम आ गया है बाय करने का। शॉर्ट करके बैठे हो तो स्क्वायर ऑफ करने का टाइम है। अगर आपने, अगर डाउन ट्रेंड शो कर रहा है, ये मूविंग एवरेज के नीचे चला गया कैंडल और यहाँ ब्रेकआउट कंफर्म भी हो गया, ठीक है, ब्रेकआउट यहाँ हुआ और यहाँ कंफर्मेशन भी मिल गया, इसके मतलब अगर आपने बाय किया था यहाँ कहीं पे, यहाँ कहीं पे आपने बाय किया था, तो अब टाइम आ गया है प्रॉफिट बुकिंग करने का। अगर डाउन, डाउन ट्रेंड आने वाला है तो आप प्रॉफिट बुकिंग कर लो अपनी, वेट मत करो, अब थोड़ा पैसा निकाल लो मार्केट से, क्योंकि हो सकता है मार्केट अब डाउन ट्रेंड की तरफ जा रही है एज पर मूविंग एवरेज, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है the popular lagging indicator is moving average, जो हम ऑलरेडी समझ चुके हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब RSI, जिसके बारे में हम लोग बात करते आ रहे हैं, RSI वो होता है Relative strength Index, ठीक है। थोड़ा सा इसमें थ्योरेटिकली समझ लेते हैं चीज़ों को। RSI is a prevalent indicator developed by J J Wells Wilder. RSI is a leading momentum indicator. Leading momentum indicator है RSI, which helps in identifying a trend reversal. अगर मान लीजिए मार्केट ऊपर जा रही है और RSI की वैल्यू हंड्रेड है और यहाँ पे ज़ीरो है। तो हम बोलते हैं, जो इन्होंने साहब ने जे वेल्स ने बनाया था, उन्होंने बोला सेवेंटी के ऊपर जब मार्केट RSI दिखा रहा है आपको और थर्टी के नीचे दिखा रहा है, जब भी RSI का लेवल सेवेंटी के ऊपर जा रहा है, इसका मतलब ये ओवरबॉट हो चुका है। ओवरबॉट मतलब कि अब मार्केट में गिरावट आ सकती है। इन्होंने ये बोला कि सेवेंटी के ऊपर जब जाता है तो वो ओवर बॉट है और थर्टी के नीचे जब जाता है तो ओवर सोल्ड है। तो आप अपने ब्रोकर के टर्मिनल पे RSI स्टडीज़ में जाके RSI इंडिकेटर को लगा लें और जब भी मार्केट ट्रेंडिंग है, मार्केट ऊपर की तरफ जा रही है और आपको ये दिख रहा है कि सेवेंटी के ऊपर जा चुकी है, तो इनके हिसाब से, जे वेल्स वाइल्डर के हिसाब से वो मार्केट जो है वो ओवरबॉट हो चुकी है। फिर आपको यहाँ पे सावधान हो जाना है, प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हो आप, पूरा आप अपना स्क्वायर ऑफ कर सकते हो पोजीशन कि अब आपने बहुत पैसा कमा लिया, आप पूरा एग्जिट कर गए या प्रॉफिट बुकिंग कर ली, हाफ निकाल दिया। As per your money management rule आप यहाँ पे एक्टिव हो जाओगे। तो आप अलर्ट लगा सकते हो कि when R S I crosses, suppose Reliance का आप ट्रेड कर रहे हो, रिलायंस का जब RSI सेवेंटी से ऊपर जाता है तो आप एक अलर्ट लगा दोगे कि मुझे बता दो। फिर आप उसका डेली नज़र बना के रखे हुए हो, जहाँ भी आपको लगता है कि RSI सेवेंटी से नीचे आ रहा है, ये लेवल को फिर सेवेंटी से ऊपर गया था, फिर तोड़ के नीचे गिर रहा है, इसका मतलब ट्रेंड रिवर्सल हो चुका है। कई बार इसमें भी उल्टा होता है कि मार्केट यहाँ तक आपको दिखाई गिरती हुई फिर ऊपर चली जाएगी, तो ऐसा भी होता है। तो इसलिए आपको थोड़ा केयरफुल रहना होता है। जब आप एक्सपीरियंस के साथ करते जाओगे तो आप सीख जाओगे, बट फिफ्टी सिक्सटी परसेंट केसेस में ये आपको सही बताता है। ठीक है। RSI indicator oscillates between zero to hundred, जैसे हमने देखा, on the latest indicator reading for expectation on the market are set. ठीक है। The term relative strength index, I hope ये आप समझ गए पूरा। जीरो, सेवेंटी और थर्टी इनकी रीडिंग थी। सेवेंटी से ऊपर आता है तो ओवरबॉट है, सेवेंटी से नीचे आता है तो ओवर सोल्ड हो चुका है। अब ओवर सोल्ड का मतलब कि मार्केट अब, अब जो है, जो बेयरिश मोमेंट था, जो बेयर थे या जो सेलर थे वो अब कमज़ोर हो रहे हैं, वापस से इसमें बायर लौट सकते हैं, तो मार्केट वापस से ऊपर जा सकती है जब भी थर्टी के नीचे आती है। तो आप ये भी सिमिलरली अगर किसी शेयर को आपको एंट्री बनानी है उसमें, जैसे अदानी है या कोई और जो ट्रेंडिंग शेयर है, आपको लगता है कि आप मिस कर गए उसमें, तो आप इसमें लगा के छोड़ दो। जब भी थर्टी के नीचे आएगा तो आपके पास अलर्ट आएगा कि अब ये शेयर थर्टी से नीचे आ चुका है। थर्टी के नीचे मतलब ओवर सोल्ड जोन में जा चुका है, अब ज़्यादा लोगों ने बेच दिया, आप बेचने वाले बचे नहीं है, तो वहाँ पे आप वापस एंट्री बना सकते हो अपनी उस शेयर में। ऑफ कोर्स कंफर्मेशन आपको लेना पड़ेगा बाकी चीज़ों से भी, फंडामेंटल एनालिसिस से, मनी मैनेजमेंट रूल से, साइकोलॉजी से, technicalanalysis से, बाकी जो indicators हैं उनके साथ मूविंग एवरेज देखना पड़ेगा आपको। ठीक है।
तो RSI जो है मोस्ट पॉपुलर लीडिंग इंडिकेटर है। अब RSI की वैल्यू कैसे कैलकुलेट होती है, ये थोड़ा थ्योरेटिकल पार्ट हो गया। 100 माइनस 100 ब्रैकेट के अंदर 1 प्लस आर एस, आर एस क्या होता है? Relative strength. तो अपने को 100 माइनस ब्रैकेट के अंदर 100 1 प्लस आर एस, परेशान मत होइए, ये ज़्यादा मैथ्स नहीं है, एक बार फॉर्मूला देख लीजिए, बाकी तो आपको सब कुछ लगा लगाया मिलेगा डीलर के टर्मिनल में, आपको इससे मतलब भी नहीं होगा। लेकिन जस्ट मैं फॉर्मूले के लिए, जो लोग फॉर्मूले में इंटरेस्टेड होते हैं उनके लिए यहाँ डाल दिया है। आपको ये ब्रोकर के टर्मिनल पे ऑलरेडी प्रीफिक्स्ड होता है, तो आपको कुछ करना नहीं है यहाँ पे। 100 minus 100 1 plus R S, R S कैसे निकलता है? Average of 14 days closes up divide by average of 14 days closes down. तो ये एक फॉर्मूला है इसका, ये आप देख लीजिएगा। अब हम जो बोल रहे थे average point gain in 14 days, जो इतने दिन मार्केट ऊपर जाके बंद हुई है, तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल मैंने दिया है। मान लीजिए कोई शेयर 99 पे ट्रेड कर रहा है आज की डेट में, ठीक है, तो सीरियल नंबर 1 में 100 पे आया, मतलब नौ निन्यानवे से 100 पे पहुंचा, मतलब एक पॉइंट का गेन आया। फिर 102 पे पहुंचा, 2 पॉइंट गेन आया। 105 पे पहुंचा तो 102 से तीन, तीन पॉइंट का गेन आया। 107 पे पहुंचा तो 105 प्लस 2 107, 3 2 1, ऐसे ही आ रहा है ना। निन्यानवे प्लस एक सौ होता है, सौ प्लस दो एक सौ दो होता है, एक सौ दो प्लस तीन एक सौ पाँच होता है, एक सौ पाँच प्लस दो एक सौ सात होता है। तो ये वैल्यू यहाँ लिखी हुई है। सिमिलरली अब नीचे गिरा, 107 से 103 पे आ गया तो माइनस चार हो गया, यहाँ 4 लिखा हुआ है, लूज़ किया है। फिर 100 पे आ गया तो यहाँ पे 3 पॉइंट और लूज़ किया। फिर 99 पे आ गया तो 1 पॉइंट और लूज़ किया, ये लिखा हुआ है। सिमिलरली फिर 97 पे आ गया तो माइनस टू पॉइंट यहाँ लिखा हुआ है। इन सब का 14 दिनों का सम किया गया तो ये 29 आता है, यहाँ बढ़ रहा है जहाँ घट रहा है। तो अब वही हमें करना है, average point gain in 14 days 29 है, ये लिखा हुआ है आपका, डिवाइड बाई 14 जो कि 14 डेज का है। Average point lost in 14 days 10 है, ये लिखा हुआ है, डिवाइड बाई 14 क्योंकि 14 डेज है। अब आर एस निकालने के लिए हमने क्या देखा था, दिस डिवाइड बाई दिस, तो ये दोनों 2.07 डिवाइड बाई 0.71, तो वही हमने यहाँ पे किया है, ठीक है, इज इक्वल टू 2.899। अब RSI की फॉर्मूले में डाल देंगे 100, जो हमने किया था 100, 100 बाई 1 प्लस 2899, तो जो हमने फॉर्मूले में देखा था उस फॉर्मूले को यहाँ पे सिंपली डाल दिया। 100 माइनस 100 3.899। अब 3.89 कैसे आया था, 2.899, ये फॉर्मूले में 1 प्लस किया था यहाँ पे, तो 100 डिवाइड बाई 3.899, इसका मतलब 74 निकल आया RSI।
इस पर्टिकुलर शेयर की मूवमेंट के हिसाब से लास्ट 14 डेज़ के कितने टाइम्स वो ऊपर बंद हुआ, कितने टाइम्स वो नीचे बंद हुआ, उस हिसाब से हमने एक फॉर्मुलेट किया और उस हिसाब से हमने 74 निकाल दिया। अब 70 से ऊपर क्या था, ओवरबॉट था, तो ये शेयर ओवर बॉट जोन में है, ओवरबॉट जोन में चला गया है, ठीक है। 74.35 है, क्योंकि 70 से ऊपर हमने बोला था 70 के ऊपर जब जाएगा तो ओवरबॉट होता है, ये ये लिखा हुआ है ऑलरेडी ओवरबॉट, और 30 से नीचे जाता तो ओवरसोल्ड। तो इस बेसिस पे हमें ये समझ में आ गया कि अभी ये शेयर ओवर बॉट जोन में है। पहला क्या है, ये 26.8 है, ये 26.8, 26.8 जो हमने बोला कि 30 से नीचे गिरता है तो ये ओवरसोल्ड जोन में है। अब देखिए ओवरसोल्ड जोन पे आया और ये मार्केट, ये ये आपका कैंडल स्टडी है और ये आपका RSI है, ये आपका कैंडल हो गया और ये हो गया RSI का चार्ट। तो जब भी RSI 26.8 पे आया, 30 से नीचे गिरा, देखो यहाँ पे, तो उसके बाद से गिरने के बाद अब आपको यहाँ पे दिख रहा है क्लियरली कि यहाँ से ट्रेंड मूवमेंट आ गया, रिवर्स हो गया, ओवरबॉट जोन में आ चुका था। अब यहाँ से वापस लोगों ने बाय करना शुरू कर दिया। अब देखिए बाय करना शुरू किया तो मार्केट कहाँ पहुँच गई। सिमिलरली यहाँ पे ये लेवल पहुँच चुका है 81 पे, RSI यहाँ पे 81 पे है और हमने लगा रखा था 70 पे यहाँ कहीं। तो जब ओवर इसके ऊपर निकल गया ये RSI यहाँ पे, ये जो मैंने रेड किया है वो इसके ऊपर निकल गया लाइन से 81 पे पहुंच गया, तो इसका मतलब ये ओवर बॉट जोन में चला गया। बहुत लोगों ने खरीद लिया, अब प्रॉफिट बुकिंग शुरू होगी। देखिए वही हुआ, यहाँ कहीं 81 था, उसके बाद पूरी गिरावट आई अच्छी खासी और ये वापस से यहाँ आ गया ऑलमोस्ट 40-45 के जोन में। तो सेफ जोन जो होता है वो 40 से 60 होता है, उसी के बीच में ट्रेड कर रहा है तो मार्केट मतलब उसी लेवल पे चलती रहेगी। अगर ये 70-80 के ऊपर जाता है तो वो एक बेसिकली ओवरबॉट, तो वहाँ पे हमें अलर्ट रहना चाहिए। अब कुछ सिनेरियो मैंने डाल रखे हैं। A stock which in a continuous up trend, मान लीजिए कोई स्टॉक है वो ऊपर जाता ही जा रहा है। आपको ये भी याद रखना है कि the up trend can last for few days to few years. ऐसा नहीं कि RSI अगर 70 से ऊपर चला गया तो फ़ौरन मार्केट नीचे गिरनी शुरू हो जाएगी। ये हो सकता है कि 70 से ऊपर वो कुछ दिनों तक रहे या कुछ सालों तक भी रह सकता है। इसीलिए RSI को, केवल RSI को लेके आप कोई डिसीजन ना लें, आप एक आइडिया लें, बाकी पैरामीटर से इवेलुएट करें, उसके बाद ही एक पोजीशन बनाएं आप।
The RSI will remain stuck in the overbought region for long time and this also because RSI is upper bound to 100। तो क्या है, 70 से लेके ये जाने को तो 100 तक जाता है, अभी 70 से ओवरबॉट शुरू हो गया, ओवरबॉट जोन, बट इसको और लिमिट कहाँ तक है, 100 तक है। तो ये तो होता है और 4 महीने 6 महीने एक साल 70 से 100 के बीच में ही घूमता रहे, तो आप कैसे समझोगे कि अभी ओवरबॉट हो चुका है। तो बाकी चीज़ों से भी आपको हेल्प लेनी पड़ेगी, बाकी इंडिकेटर से हेल्प लेनी पड़ेगी। सबसे बड़ा आपका स्टॉप लॉस लगा रहना चाहिए। मान लीजिए आपको लगा कि 30 पे आ चुका है RSI, 30 के लेवल को क्रॉस कर दिया है, आपने यहाँ पे बाय कर लिया, बट क्या ही और नीचे आता है, 25 पे आता है, 20 पे आता है, 15 पे आता है, 10 पे आता है, और ये करीब 4 महीने तक आपने बाय इसको बाय किया था, सपोज करिए 100 रुपीज़ पे चल रहा था वो शेयर, और अभी आज की डेट में वो आ चुका है 60 पे, तो क्या आप इसमें बने रहेंगे? आपका मनी मैनेजमेंट रूल्स तो यहाँ पे फॉलो होगा ना। 5% जो भी आपने स्टॉप लॉस डिसाइड किया था, आपने बाय तो किया एक्सपेक्टेशन में कि ऊपर जाएगा, लेकिन ऊपर नहीं नीचे आ रहा है वो, तो आपने एसएल डिसाइड किया हुआ है सपोज 5% का, तो आपने 100 पे बाय किया, 95 आते ही आप निकल जाओगे इसमें से। फिर ये नीचे 60 पे आएगा, 50 पे आए, जहाँ पे भी आए आपको मतलब नहीं है। आपको तो क्या है, आप 5% का लॉस लेके निकल गए। फिर अगर ये 60 पे आ गया नीचे गिरते हुए, तो आप 60 पे एंट्री कर लीजिए। 60 से लेके अब आपकी एक्सपेक्टेशन थी वन वन टेन जाए, तो ये तो 50 पॉइंट्स की दूरी हो गई ना। पहले तो केवल 10 पॉइंट्स मिल रहा था आपको, 100 पे बाय कर रहे थे आप, 110 आपका वो था टारगेट था, और 95 आपका स्टॉप लॉस था। अब आपको 60 पे मिल रही है ये चीज़, तो 60 से लेके 110 तो बहुत अच्छा परसेंटेज हो गया ना, तो आप बहुत गेन कर सकते हो। तो बड़े-बड़े जो इन्वेस्टर हैं वो ऐसे ही करते हैं, अपना स्टॉप लॉस, अपना मनी मैनेजमेंट भी साथ-साथ RSI या कोई भी इंडिकेटर है, मैकडी है, उसके साथ-साथ मनी मैनेजमेंट भी रखते हैं।